Hello दोस्तों, आज मैं फिर से आपका दोस्त Kheem Singh with live your life में। आज दोस्तों एक अपने दोस्त को, अपने फ्रेंड को जो है डायरेक्ट सेल इंडस्ट्री के बारे में बता रहा था। यूं ही कुछ बातें चली और एक छोटी सी स्टोरी याद आई, सोचा कि आप लोगों को शेयर करूं, बताऊं। यस, काफी समय पहले की बात थी। एक साधारण सा परिवार जिसमें उनके पापा कमाते थे और ब-, दो बच्चे और एक वाइफ, घर में आराम से ज़िंदगी चल रही थी। एकाएक एक बारी एक इंसिडेंट में उनके फादर की डेथ हो गई। अब माँ जो है दोनों बच्चों को लेके परिवार चला रही थी। धीरे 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 हालत थोड़ा सा ख़राब हुई, सिचुएशन थोड़ा ख़राब हुई और उनके घर में खाने तक के लाले पड़ गए। तो माँ को ख्याल आया कि बेटा जाओ, हमारे पास एक हार रखी पड़ी है और आपके चाचा ना जोहरी हैं, उनको जाके ये हार दे के आओ, कुछ पैसे लेके आओ ताकि हमारे घर की हालत ठीक हो पाए, ताकि हम लोग खाना खाने का इंतजाम तो कर पाएं। और बेटा माँ से हार लेके जो है अपने चाचा के पास गया, जो कि जोहरी का काम करते थे। चाचा ने देखा और बोला, बेटा अभी ना मार्केट जो है मंदी है, अभी उतनी कीमत नहीं है इसकी, थोड़ा सा ऐसा करो आप कुछ पैसे मेरे से ले जाओ, घर में दे दो और आप कल से जो है मेरे पास आके काम करना शुरू कर दो। बेटे ने उसकी बात मान ली, अपनी माँ को वापस हार लेके आया और धीरे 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 वो अपने चाचा के साथ काम सीखना शुरू किया और जोहरी की, अ, साथ बैठ के हीरे मोती उनकी सोने चांदी की परख करना सीख गया। बच्चा था, जल्दी सीखा। कुछ ही टाइम बाद वो एक अच्छा पारखी बन गया और बहुत दूर दूर से लोग उसको जो है अपने जो जौहरात, जेवरात और, अ, चांदी, हीरा, ये सब कुछ चेक करवाने के लिए आते थे, परख करवाने के लिए आते थे और वो सब की बड़ी अच्छी तरीके से हेल्प करता था और अपने काम को बड़े मन लगा के कर रहा था। फिर चाचा ने फिर उनको याद दिलाया कि बेटा अब जो है मार्केट अच्छी हो गई है और मंदी खत्म हो गई है, आज भाव अच्छा मिल रहा है, आप जाके जो है अब वो हार दोबारा ला सकते हो, हम लोग उसको बेचेंगे तो अच्छा कर सकते हैं। तो बेटा घर गया, माँ को बोलने लगा कि माँ अब बाजार में ना मंदी खत्म हो गई है, अच्छे पैसे मिल सकते हैं, अब हार दे दो मुझे। माँ ने वो जैसे ही उस बेटे को जो काम सीख गया था उसको हार पकड़ाई और बेटा जो है सन्न रह गया और वो हार घर पे ही छोड़ के वापस गया चाचा के पास। चाचा ने बोला कि बेटा हार नहीं लाए तुम, कहाँ है हार? लड़का बोलता है चाचा वो हार तो नकली थी। ओह अच्छा। तो चाचा ने फिर उसको समझाया था कि बेटा जिस दिन तुम आए थे मेरे पास उस दिन भी मैं ये बात को समझ गया था कि हार नकली है। शायद मैं उसी दिन तुमको ये बोलता कि हार नकली है तो आप भी समझते कि एक तो हमारी हालत ऐसी है, घर में परिवार में पापा थे कमाने वाले, उनकी डेथ हो गई और आज ये हमारे हार को नकली बोल के हमको पैसे नहीं दे रहे।
तो उन्होंने बोला कि बेटा अब आप समझदार हो गए हो, सीख गए हो काम को, जान गए हो, समझ गए हो, उसकी पहचान गए हो, इसलिए आपको उसकी कीमत समझ में आ गई। यस दोस्तों, इस बात से मेरे को दो सीख मिली, दो बातें सामने आई। क्या? नंबर एक, नंबर एक, हम कभी किसी बात के बारे में बिना जाने, बिना सोचे, बिना समझे, बिना उसके बारे में नॉलेज लिए उस काम को या उस चीज को एवं ही गलत कहने लगते हैं। जैसे आज डायरेक्ट सेलिंग के बारे में था, मेरा दोस्त कहता है ये तो काम क्या है, ये काम तो शायद चेन बनाने का है, ये काम तो शायद जोड़ने वाला है। मैंने कहा शायद आज वो बिना सोचे समझे, बिना जाने, बिना परखे उस काम को आज ये कह रहा। जिस दिन उसको समझ में आ जाएगी, जिस दिन उसको इस बात की समझ होगी, शायद उस दिन वो समझ लेगा। नंबर एक। नंबर दो, दूसरी स्टोरी ये थी कि जब घर में एक इंसान कमाने वाला होता है, उसके ना रहते ही घर में बड़ी दिक्कत होती का, इवन घर चलाने की या फिर परिवार को पालने की बड़ी समस्या होती है। तो दोस्तों, हमेशा हमारे पास कम से कम दो सोर्स ऑफ इनकम होने जरूरी हैं, या फिर कहीं ना कहीं घर बैठे कोई ऐसा काम मिल रहा है, ऐसी इंडस्ट्री कोई मिल रही है जिसको हम लोग आगे बढ़ा सकते हैं। यस, आइए उस पर। स्वागत है आप सब लोगों का। और मैं कहूँ हम सब लोगों को वो इन्फॉर्मेशन, वो जानकारी दे दी है ताकि वो लोग परख पाएँ इस काम के बारे में। So thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये प्यार आपका देखते ना मेरा मन करता है मैं और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी लाऊं आपके लिए। So thank you once again, salute.